And welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 की फेम priyanka chahar choudhary की किस्मत अब salman khan चमकाने वाले हैं। जी हाँ, salman khan ने अपनी सबसे बड़ी फिल्म में दिया है priyanka chahar choudhary को एक बहुत ही खास रोल। दोस्तों, क्या है ये पूरी खबर, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन उससे पहले चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 16 में priyanka chahar choudhary को उनकी बेबाकी और उनकी खूबसूरत पर्सनालिटी के लिए काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा था। My glam face of the season में भी वो बन चुकी हैं विनर। ऐसे में हाल ही में वीकेंड के वार में आए साजिद खान ने salman khan से किया एक सवाल, जिसके जवाब में सलमान ने ये कहा था कि मैं हर बार ही बिग बॉस के हर सीज़न में कोई ना कोई एक कॉन्टेस्टेंट को चूज़ करता हूं जिसे मैं अपनी फिल्म में कास्ट करता हूं। अपनी फिल्म के ज़रिए मैं बॉलीवुड में उसे ज़रूर लॉन्च करता हूं और उसके आगे उसका करियर कैसा रहेगा वो तो उसके अपने हुनर पर डिपेंड करता है। ऐसे में बिग बॉस 16 से salman khan ने priyanka chahar choudhary को चुना। जी हाँ दोस्तों, priyanka choudhary को उन्होंने सिलेक्ट किया है अपनी न्यू फिल्म के लिए। दोस्तों, दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि जिस फिल्म के लिए salman khan ने priyanka chahar choudhary का नाम सिलेक्ट किया है वो फिल्म salman khan की सबसे बड़ी और महंगी मोस्ट अवेटेड फिल्म है। जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। हम बात कर रहे हैं टाइगर 3 की, जो रिलीज़ होने वाली है इस साल नवंबर में। इसमें priyanka chahar choudhary का कैसा किरदार होगा, क्या रोल होगा, ये हर कोई जानना चाहता है और हम भी एक्साइटेड हैं। इसके आगे के डिटेल्स जैसे ही आएंगे हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपने व्यूज़ कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं।